सबसे बड़ी खबर से करते हैं शुरुआत बुलेटिन की। दिल्ली बॉर्डर पर तीन सौ अठहत्तर दिन से चल रहा किसान आंदोलन खत्म कर दिया गया है। किसान नेता बलबीर राजेवाल ने कहा कि सरकार को झुकाकर हम जा रहे हैं, हालांकि ये मोर्चे का अंत नहीं है, हमने इसे स्थगित किया है। पंद्रह जनवरी को फिर संयुक्त किसान मोर्चा की मीटिंग होगी जिसमें आंदोलन की समीक्षा किया जाएगा। आंदोलन खत्म करने के बाद सिंघू बॉर्डर पर किसानों ने टेंट उखाड़ने शुरू कर दिए। इसके अलावा वापसी की तैयारी भी शुरू कर दी गई है और ग्यारह तारीख को वो यहां से लौटना शुरू कर देंगे। तो फिलहाल एक बड़ी खबर, एक ऐसा आंदोलन जो कि पूरे एक साल तक चलता रहा और राज्य के विभिन्न हिस्सों के किसान पहुंचते रहे दिल्ली और दिल्ली के तमाम बॉर्डर्स पर वो बैठे रहे, अपनी मांग मनवाते रहे, आखिर में सरकार को झुकाया भी। इस बात से इनकार आप नहीं कर सकते, कृषि कानूनों को लेकर जो विरोध था इन किसानों का, उसके सामने सरकार को झुकना पड़ा है और अब इस बैठक को, इस आंदोलन को खत्म करने का ऐलान किया गया है। हालांकि आंदोलन के साथ साथ यह भी कहा गया कि फिलहाल हम खत्म कर रहे हैं, एक बार फिर से हम जमेंगे अपने और विभिन्न मांगों को लेकर। तो फिलहाल के लिए हम जा रहे हैं, स्थगित हम इसे कर रहे हैं और शुरुआत इसकी हो रही है। और हम सीधा रुख करते हैं दिल्ली का, हमारे सहयोगी फरा इस वक्त वहां पर मौजूद है। फरा, क्या कुछ तस्वीरें कह रही हैं अब और तस्वीरों में क्या नजर आ रहा है?
पंकज, साफ तौर से एक साल का जो लंबा संघर्ष था किसानों का वो अब खत्म हो गया है। ग्यारह तारीख को जिस तरीके से अभी टेंट उखड़ना शुरू हो गए हैं, क्योंकि टेंट पक्के हो गए थे। सिंघू बॉर्डर की अगर हम बात करें या बत्तीस पंजाब संगठन की बात करें, उन सब ने प्रस्ताव सामने रख दिया है और धीरे धीरे तैयारियां होने लगी हैं। ट्रैक्टर में गद्दे से लेकर सारा सामान जो है वो दिखने लगा है, क्योंकि साफ तौर पर आज एक बड़ी मीटिंग हुई और आपको बता दूं जिस मीटिंग में तकरार चल रहा था उसमें मेन मुद्दे यही थे, जो प्रस्ताव वो मांग रहे थे वो यही था कि मुआवजे पे जो संघर्ष है, मुआवजे की बात हो रही थी, बिजली बिल की बात हो रही थी और दूसरा कि बहुत सारे किसानों पर आंदोलन के चलते केसेस थे।
बिल्कुल।
तो इन सारी बातों पर जो है सरकार एक तरीके से झुक गई और उसके बाद सामने यही किसानों का रुख आया है कि हमारा जो प्रस्ताव है वो रख लिया गया और हमारी अब बात मान ली गई है। तो अब हमारी बात मान ली गई है तो यहाँ रुकने का अब उचित नहीं है। तो साफ तौर पर बलवीर सिंह जी का भी यही कहना था कि अब जब हमारी बात मान ली है, क्योंकि एक साल से जो हम संघर्ष कर रहे थे सरकार उसके आगे झुक गई है, क्योंकि देखिए कृषि कानूनों की वापसी के बाद किसानों में भी एक नरमी देखने को मिली। तो अब साफ तौर पर आपको बता दूं कि मुआवजे की जो बात हो रही थी वो हरियाणा और यू पी सरकार से पूरी हो गई है, उस पर मोहर लग गई है। ऑफिशियली इन लोगों को जिन जिन चीजों पर पैच जो फंस रहे थे वो सामने आ गया है ऑफिशियल लेटर में। आपको बता दूं कि हरियाणा, दिल्ली, यू पी जहां जहां भी केसेस हुए थे वो सब वापस लिए जाएंगे। तो अभी भी जो पेच फंस रहा है वो एम एस पी, कर्ज माफी और इन सब पर है। तो उसके लिए पंद्रह जनवरी को मीटिंग की जाएगी।
लेकिन किसानों ने अपना जो आंदोलन है उसको खत्म कर दिया है और ग्यारह तारीख से यहाँ से वापसी शुरू हो जाएगी और एक तरीके से पहले की तरह बॉर्डर खाली हो जाएंगे, क्योंकि एक साल से ये लंबा।
लेकिन फराह, जो कहा कहा जा रहा है कि कुछ एक धड़े ऐसे हैं इन किसानों के कि उनकी ओर से कहा जा रहा है कि हम फिलहाल स्थगित कर रहे हैं, लेकिन हमारी बहुत सारी मांगे अभी भी सरकार ने नहीं मानी है, उसको मनाने के लिए एक बार फिर से हम आंदोलन कर सकते हैं, ऐसे संकेत भी तो दिए जा रहे हैं। वो कौन सी मांगे और हो सकती हैं और वो कितना व्यापक बड़ा आंदोलन होगा?
जी बिल्कुल पंकज, जैस, जी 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 बिल्कुल पंकज, जैसा कि मैंने कहा कि कर्ज माफी की बात हो रही है, यहाँ पर एम एस पी की बात हो रही है। देखिए सारा पेच एम एस पी पर ही आकर अटका है और उनकी कुछ मांगे ऐसी हैं जिसको लेकर वो शुरू से, देखिए कुछ डिमांड अभी परसों की ही हम बात करें तो परसों मुआवजे को लेकर जो है वो सरकार नहीं मान रही थी, केसेस वापसी को लेकर नहीं मान रही थी और उसके बाद इन लोगों ने खारिज कर दिया कि हम अपना आंदोलन खत्म नहीं करेंगे। लेकिन सरकार ने फौरन प्रस्ताव दिया कि जल्द से जल्द ये हो जाएगा, आप आंदोलन खत्म कर दे। तो इन लोगों ने ऑफिशियल लेटर ले रही है। अब जो पेच जिस पर पंद्रह तारीख को मीटिंग होगी वो सिर्फ एम एस पी और कर्ज माफी है। तो ये कुछ ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर अभी भी आशंका बनी हुई है। तो पंद्रह जनवरी को मीटिंग होगी और साफ तौर पर ग्यारह तारीख को वापसी है। तो अभी के लिए पंकज एक राहत है कि इन लोगों ने तैयारियां शुरू कर दी है, इन लोगों की नरमी सामने देखने को मिल गई है, क्योंकि जिस तरीके से टेंट उखाड़े जा रहे हैं, सारा सामान ट्रॉलियों में रखा जा रहा है, तो इससे साफ अंदेशा यही है कि अभी के लिए एक राहत सामने आ गई है। पंद्रह जनवरी को मीटिंग होती है, जो पेच फंस रहा है उस पर सरकार किस तरीके से बात रखती है और क्या बात होती है उसके बाद देखना होगा कि किस तरीके से आ, क्या फिर से एक आंदोलन की उम्मीद है। लेकिन फिलहाल के लिए आंदोलन रुक गया है और ये एक राहत की खबर है। खबर है कि एक साल से जो संघर्ष चल रहा था।
चलिए फराह, बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया। एक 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 लंबी जद्दोजहद का समापन आखिरकार हो रहा है और किसान अपने वापस घर के लिए जा रहे हैं, रवाना हो रहे हैं। ग्यारह से रवानगी शुरू हो जाएगी। फिलहाल टेंट उखाड़े जा रहे हैं और पूरी जानकारी हमारे सहयोगी फराह दे रही थी। बहुत बहुत शुक्रिया फराह आपका, आपने तमाम जानकारी दी, बताया कि किस तरीके से जो किसान है उनको अब लग रहा है कि देखिए सरकार ने उनकी मांगे मान ली, उन्हें भी थोड़ा कदम आगे बढ़ाना चाहिए और एक बार फिर से एम एस पी और तमाम जो मांगे हैं उसको लेकर एक बार फिर से वो आंदोलन कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए हम इसे स्थगित कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया फराह, हमारे साथ जुड़े आप।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।